हेलो दोस्तों आज हम एक स्प्रेंग करेंगे एक चैनीज एनिवे जिसका नाम है एविल अटनल ये कहानी है एंशिन टाइम की जब हेवन रिवर चारो तरफ स्प्रेड हो गई थी खासकर हेवन रिवर अलाम में ये रिवर कई सारे एमोटल सेक्ट को एनरजी प्रोवाइड कर रही थी उस टाइम पे चार सेक्ट जो की बहुत ज़ादा पाउरफूल थे Bloodstream, Spiritstream, Pillstream और Mystic Stream और इस स्टोरी की शुरुवात होती है Spiritstream से Stream से में दो लोग आपस में चेस खेल रहे होते हैं उनमें से एक का नाम होता है Shoo Mi Shiang वो Wallet Calderum Peak Master होती हैं और दूसरे होते है Lee Kuanho वो Fragrant Town Peak Master होते हैं Mi Shiang क्योंग हाउक से बोड़ रही होती है कि जब तक तुम अपनी attachment को नहीं छोड़ोगे तब तक तुम peace नहीं पापा होगे क्योंग हाँ बोड़ रहे होते हैं कि अगर attachment की बात करें तो फिर आज से कई साल पहले मैंने अपने benefactor से promise किया था कि अगर जोनका decent होगा वो एक mountain पर light करेगा black incense तो फिर मैं उसे अपना disciple बना लूँगा और करीबन पिछले तीन साल उसे वहाँ पर को light कर रहा है black incense तब यह अचाने से signal आता है तो फिर मीशांग बोड़ रहे होती है कि तेरवी बार है आज के दिन को light incense कर रहा है नीचे एक लड़का होता है माउंट हूट पर और उसके हाथ में black incense होती है उसे light कर रहा होता है उस लड़के का नाम होता है बाई शौचान तो फिर अचानक से शावचान के उपर lightning गिरने लग जाती है बाई शावचान भाग रहा होता है कि शायद बाई शावचान आज नहीं बच पाएगा यह बात उनका चीफ सुन लेता है और उनने डाट रहा होता है कि भले उसने हमारे सारे मुर्गे खा ली है बट उसे हमने बड़े होते हुए देखा है वो हमारे बच्चे की तरह है फिर सके बाद चीफ भी प्रे कर रहे होते है कि उमोटल आए और उस लड़कों को यहां से लेकर चला जाए तब ही माउंट हूट पर ली क्यूंग हाओ आ जाता है बाई सार्चान क्यूंग हाओ के पास जाता है और उन्हें अंकल ली बोड़ रहा होता है बाई सार्चान बता रहा होता है कि करीबन मैं तीन साल, दो महीने, तेरा दिन और दस घंटे से वेट कर रहा हूँ है यहां पर मैं बाई फैमिले का डिसन्ट हो रहा हूँ आपने हमारी फैमिले से प्रॉमिस किया था कि आप मुझे अपना डिसिबल बनाओगे अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो फिर शायत मुझे ब्रैक इंसेंस मार डालेगी और अगर मैं मर गया तो फिर आपका एक्रिमेंट इन्वैलिट हो जाएगा क्यों गहाँ पूश रहा होता है कि अगर तुम्हें अतना डर लगता है तो फिर तुम रोज डेली ये लाइट इंसेंस क्यों करते हो फिर शाहो चान emotion होने का pretend कर रहा तो बोल रहा होता है कि जो मेरे villagers हैं वो ही मेरे relative की तरह है जब भी मैं light incense करता हूँ तो फिर वो हमेशे sentimental हो जाते हैं और मुझे रोगने के लिए wish करते हैं बट मैं सच मैं immortal की तरह cultivate करना चाहता हूँ जो cultivators होते हैं वो immortal होते हैं और मैं भी हमेशा के लिए जीना चाहता हूँ क्योंगा हो बोल रहा होता है कि अगर तुमने फैसला कर लिया है तो फिर मैं तुम्हें अपने साथ immortal सेक्ट लेकर जाओंगा बाय साथ चाहन ये सुनकर खुशन लो जाता है रहो बोल रहा होता है कि एक बार मैं अपने विलेज चीफ को मेंजर परन चाहता हूँ कि मैं यहां से जा रहा हूँ क्योंकि वो मेरी जुदाई का गम बरदाश नहीं कर पाएंगे जैसे ही ये ख़वर विलेज चीफ को पाज जलती है तो फिरो रोने रहे जाते हैं बट वो खुशिक हमारे रो रहे होते हैं और सारे विलेजर्स पार्टी करना स्टार्ट करते थे हैं क्यों घाओ बाए साचान को अपनी पीक पर लेकर जाते हैं याने की फ्रेग्रन क्लाउड फिर वो उसे एक जाहे पर छोड़ते हैं और उससे बोल रहे होते हैं कि आज से तुम यहीं पर कल्टिवेट करोगे यह कहने के बाद वो वहाँ से चले जाते हैं फिर कुस देर बाद वहाँ पर एक आतमी आता है और वो बाए साचान के तब देख रहा होता है कि तुम दिखने में तो ठीक हो बहुत जादा स्कीनी हो तब ही वहाँ पर एक लड़का आता है और वो जांग दहाई से बोल रहा होता है कि मैंने तुम से कितनी बार रिक्वेस्ट करी कि तुम मुझे अपने इस किचन में शामिल कर लो बड़ तुमने नहीं किया और तुम किसी और लड़के को शामिल कर रहे हो उस लड़के का नाम होता है शू बाकाओी बाकाओी बोल रहा होता है कि मैं कई सालों से स्पीड स्टों सेफ कर रहा हूँ ताकि मैं किसी तरीके से तुमारे किचन का इस्सा बन सकूँ जांग दहय को गुसा जाता है और वो बाकोई से बोड़ रहा होता है कि तुम्हारी गलती है कि तुम स्पैकर्स के ट्रैप में फस गए हो गुससे माकर बाकोई अपनी रिफाइन की स्वार निकालता है और वो बाईसाचन पर हमला कर देता है तब ही जांग द्याई उसे बचा लेता है और वो बाकोई उसे बोड़ रहा होता है कि तुम सिरफ अभी सेकंड लेवल की चीपर हो और तुम मेरी टेरिटरी में आकर यहां पर सीन खड़ा करना चाहते हो जांग द्याई बाकोई पर हरमला करता है और उसकी नोस से बलड निकलना स्टार्ट हो जाता है बाकोई उसकी बलड से एक एगरिमेंट बनाता है और वो एगरिमेंट जाके बाई साचन के हाथ पर लग जाता है फिर वो साउचान से बोड रहा होता है कि अब तुम्हें बलड नोटिल रिसीव हो गया है तो फिर जब तक मैं शाहत नहीं बैटूँगा जब तक हम दोनों से एक की मौत नहीं हो जाए ये कहकर वो वहाँ से भाग जाता है तो फिर जांग धाई बास साउचान के पास जाते हैं और उसे बोड रहे होते हैं कि तुम्हाँ डरने की कोई जोट नहीं है ये सरफ एक डूल चैलेंज है जब तक तक तुम इस चैलेंज को एसेप्ट नहीं करोगे तक तक तुम बल्कु ठीक रहोगे और वैसे भी मैं अपने किचन के चारों तरफ एक फॉर्मिशन सेट करने वाला हूँ ताकि यो दुवारा यहाँ पर ना आपाए फिर वो साउचान को पने साथ किचन में ले जाता है उसे बता रहा होता है कि यहाँ पर सारे मोटस के लिए खाना बनाया जाता है और जो भी यहाँ पर खाना होता है उनका जो ग्रेड होता हो बहुत ज़्यादा हाई होता है स्प्रिच्छल पावर में तब ही वहाँ पर कुछ और लोग आते हैं जो की जंग दयाये के भाई होते हैं और वो बाई साउचान से मिलने के लिए आये होते हैं जांग डाय बोड़ रहा होता है कि इस किचन में तुम्हारे आठ सीनिय आ रहे हैं और नौवे तुम होगे और तुम्हें अबसे 950 बोला जाएगा फिर वो सारे सावचन को बाहर लेकर जाते हैं उससे बोल रहे होते हैं कि हमारे किचन के एक सेर्मेनी है कि तुम्हें एक डिवाइन आर्टिफेक्ट सेलेक्ट करना होगा फिर वो सारे सावचान को वो आर्टिफेक्ट दिखा रहे होते हैं जिस सावचान उन्हें देखता है तो फिर वो हैरान जाता है क्योंकि वहाँ पर बहुत सारी कड़ाईयां रखी होती है फिर शाउचन उसके अंदर जाता है और वहाँ पर कड़ाई ढूंड रहा होता है अब करीबन शाम हो गई है और अभी तक उसे कड़ाई नहीं मिली होती आखिर में वह एक कड़ाई को सिलेक्ट कर लेता है तो फिर वह सारे हंस रहे होता है और पूश होते हैं क्या तुम सीरियस हो क्योंकि ये बिल्कु टर्टल की तरह दिखती है और वैसे ही बहुत टाइम से सिलेक्ट नहीं किया और ये ऐसे ही बड़ी है तो फिर साउचन बोर्ट रहा होता है कि टर्टल जातर londército के लिए जाने जाते है इस वह से सिलेक्ट कर रहा हूं रात को साउचन जंग धारी के साथ होता है तो फिर वette बता रहे होते हैं कि मैं तुम्हें पीक के बारे में कुछ बताना जाता हूं सबसे पहले वो बताते हैं वोलर काल्टन पीक के बारे में वो बोर्ड होते हैं कि इस पीक में करीवन 10 लेवल ने चीक है जैसे जैसे तुम्हारा लेवल बढ़ेगा वैसे ही तुम्हें और भी जाता माशिल अर्ट आ जाएंगी और वैसे ही हम सिरफ थर्ड लेवल तक की कल्टिविशन को ही सीख सकते हैं अगर तुम आगे और लेवल के लिए कल्टिविशन करना चाहते हो तो फिर तुम्हें आउटर सेक्ट डिसिबल बनना होगा यह सब सुनने के बाद वैसे हुचन अपने रूम में चला जाता है और वहां पर वो कल्टिविशन की प्रैक्टिस कर रहा होता है बट वो पहले लेवली क्रोस नहीं कर पा रहा होता तब यह उसे अचान से कुछ आवास नहीं देती है जो वो बाहर जाता है तो वो देखता है कि वहां पर एक रूम में वो सारे ब्रदस खाना खा रहे होते हैं जांग द्याय बाई सार्चन को देख लेता है और उसे बोड़ रहा होता है कि अब सब तुम्हें देख लिया है तो फिर हम तुम्हें नहीं जाने देंगे भाग आए किचन के बाहर होता है और वो कोशिश कर रहा होता है किसी तरीके से फॉर्मेशन वो ब्रेक कर दे बट वो नहीं कर पा रहा होता है